आदरनिय महोदय मैं तो अन्याई के खिलाप लड़ा हूँ मैं तो अन्याई के खिलाप लड़ा हूँ इसलिए आपको बदाई देने के लिए यहाँ खड़ा हूँ आपका अन्याई बहुती बड़ा है इसलिए आपने संगर्श का पहाँ तड़ा है मेरे पार्टी का मैं हूँ अकेला लेकिन मेरे हाथ में है सुविधान का पेला मैं हूँ मेरे पार्टी का अकेला लेकिन मेरे हाथ में है सुविधान का पेला मैं तो हूँ आपका सच्या चेला मुझे मझ छोड़ो अकेला जिन्होंने उपराश्टपती का सर किया है गड़ उनका नाम है धनकड हमें मिलकर उखाड देनी है विशमता की जड़ हमें मिलकर उखाड देनी है विशमता की जड़ इसमें जरूर सफल होंगे आदर्मिय धनकड हाउस में जो सदश्यक करेंगे फ्रैक्शन हाउस में जो सदश्यक करेंगे फ्रैक्शन उनके ओपर होनी चाहिए गड़ी एक्शन हमें तो मजबूत करना है भारत नेशन हमें तो मजबूत करना है भारत नेशन हंगामा करने की हमें नहीं चाहिए एक्शन तो हमें पुरा विश्वास है कि आप बहुत बड़ा संगर्श करते गरते यहां पहुंचे है गाऊ से आकर किसान के बेटे की माध्यम से आप इतने बड़े उच्च पद पर आए है इसमें आपका अन्भो आपका बहुत बड़ा संगर्श है बहुत बड़ा काम आपने किया है आपने पश्रिम बंगाल में गवर्नर का जो काम किया है बहुत बड़ा वहाँ चालेंज था वहाँ काम करना बहुत बड़ा मुश्किल था लेकिन आपने बंगाल में बहुत अच्छा काम किया है और बंगाल में अच्छा काम आपने किया है इसलिए आपको यहां लाने की कुशिद जुरूर हुई है मतलब आप एक संगर्शिजी लेता है मतलब वहां अगर आपका काम ठीक नहीं होता था तो शायद एपद आपको मिलना बहुत बड़ा मुश्किल था लेकिन आपने बहुत अच्छा काम किया है खिक बात है बंगाल भी अपना ही है सभी बंगाल के निता भी अपने है देश का एको राज्य है और कोई भी राज्य हो यहां किसी पार्टी की सत्ता आती है जाती है कोई मुख्यमंत्र होता है कोई नहीं होता है कभी हम भी मतलब तीन बार समस्द रहे लोग सभा में और मैं स्रीडी में हार गया लेकिन मैं हार गया लेकिन मैं घर में बैठा नहीं मैं घुमता रहां मैं घुमता रहां मैं कॉंग्रेस पार्टी के साथ रहां कॉंग्रेस पार्टी के मेरे सभी दोस्त है समाजवादी पार् की मेरे दोस्त है और अभी जदीपि की मिरे दोस्त है मैं आया हूँ और भारती जनता पार्टी के साथ मैं इसलिए आया हूं कि मुझे श्रीडे में हरा घया है हैं बिल स्रीडे में हरा गया मंत्री ने बाण सबका साथ सब का विकास दिख रहा है सारा प्रकाश वही जो प्रकाश दिख रहा है तो नरेद मुदी जी के नित्रूतों में मैं निर्ने ले लिया कि मैं बाबासाब अंबेडगर जी के आनुयाइवहँ बाबासाथं अंवडगरजे ले सत्त हम आना चाहिए बताया है मेरे अकीली पारिटी सत्ता मिन और किसी के साथ मिलकर रे सत्ता में आ सकता हूँ और मेरे पार्टी के मुझे हें कि तुम्हारा पारिटी का एक भी लोकसुपा में में नहीं है तो विए आप मंत्री कहीं से है, तो मैंने गोला मानने नरेद मुदी जी को जाकर पूछो, मतलब मैं अकेला हूँ, लेकिन मेरे पार्टी के लोग पूरे देदेशभर में है, नौर्थ इस में मेरी पार्टी, सभी पार्टी है, और मुझे बोलने का मौगात दीजी, मुझे म मालूम हैं कि आप बहुत अच्छे आत्मी हैं और मैं आपको आप मुझे हर बार बोलते थे कि आमको कविता सुनाओं घर आप मुझे जय जादा बोले के लिए देगे तो मैं कविता सुनाओंगा नहीं तो एक पर नहीं सुनाओंगा तो ठीक बात है मतलब कभी था साभनाओं गा और अप एक आनुखूए है तो इसलिए apposition को भी आप मोकांते दीजिए हंगामा करने के लिए मोका दीजिए लेकरन एकडा दिन हंगामा करने के मोका दीजिए दूसरी दिन ACTION होना चाहिए और हाऊँस का काम बी मतब्लिए चलना चाहिए इसलिए आप एक सरोच हाऊस के आप बन गए है इसलिए मैं मेरी जो पर पकिया है री प्लिकल्बिन पार्टी है घरी पार्टी है तदलितों की पार्टी है इस पार्टी के तरब से मैं आपके साथ हूँ मैं हमेश आपको साथ देता रहूंगा और आप मुझे बोलने का मोगा देती रहो जै भी जै भालत